इस क्लास की पूरी सिलेबस की वीडियोस को देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही बेल आइकन प्रेस करें।
गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? आज हम CLASS 5 का चैप्टर 5 पढ़ेंगे। हमारे चैप्टर का नाम है जहाँ चाहा है वहाँ रहा है। सब बच्चे अपनी अपनी बुक्स खोलिए। पेज नंबर 41, पाठ 5, जहाँ चाहा है वहाँ रहा है, HINDI. मलमल धोती का बादामी रंग खिल उठा था। मलमल की धोती का, मलमल क्या होता है? कपड़ा होता है ना, उसका बादामी रंग खिल उठा था। बादामी रंग की साड़ी थी। किनारों पर सूती कसूती के टांकों से पिरोई हुई बेल थी। कसूती के टांकों से पिरोई हुई बेल, यानी उसको कढ़ाई कर रखा था। पल्लू पर भरवा टांके अपना कमाल दिखा रहे थे। साड़ी का पल्लू होता है वो भी पूरा भरा हुआ था। सुनहरे रुपहले बेल बूटों से जान आ गई थी मलमल में। मलमल के कपड़ों पे जब सुनहरे रंग से कढ़ाई की थी तो वो बहुत सुंदर लग रहा था। इन बेल बूटों को सजाया था ईला सचानी ने। ईला सचानी कौन थी? जो इसका काम कढ़ाई का करती थी। ईला की हिम्मत की अनूठी मिसाल है। ईला बहुत मेहनती थी और उनकी अनूठी मिसाल है, मतलब वो बहुत मेहनत करके ये काम करती थी। उसका कारण हम आगे पढ़ेंगे कि वो और लोगों से अलग क्यों थी, ये हम आगे पढ़ेंगे इसमें। ये कढ़ाई के नमूने, कढ़ाई के नमूने। 26 साल की ईला, ईला कितने साल की थी? 26 साल की। कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं इसमें आपको बताती जाऊंगी। ईला कितने साल की थी? 26 साल की। क्या नाम है, हम किसके बारे में पढ़ रहे हैं? ईला। 26 साल की ईला गुजरात के सूरत जिले में रहती थी। ईला कहाँ रहती थी? गुजरात के सूरत जिले में। उनका बचपन अमरेली जिले के राजकोट गांव में अपना नाना, अपने नाना के यहाँ बीता। वो अपने नाना नानी के यहाँ रहती थी। सांझ होते ही मोहल्ले के बच्चे घरों से बाहर आ जाते। शाम होती है तो सब बच्चे मोहल्ले से बाहर गलियों में अपने घरों के बाहर खेलना शुरू कर देते हैं। इस मिट्टी में आड़ी तिरछे लकीरें खींचते।
मिट्टी होती है, लकीर खींच रहे हैं, खेल रहे हैं मिट्टी से या कुछ बना रहे हैं उसमें, है ना। कुछ कनेर के पत्तों से पिटपिटी बजाते, कुछ गिट्टे खेलते, कुछ इधर उधर से टूटे फूटे घड़ों के ठीकरे बटोर कर पिट्ठू खेलते। पिट्ठू होता है ना, स्टापुर भी बोलते हैं उसे, मिट्टी का बना के बच्चे उसमें खेलते हैं। जब इन खेलों से मन भर जाता तो पेड़ की डालियों पर झूला डालकर ऊंची ऊंची पेंगे लेते और ऊंचे स्वर में एक साथ गाते। क्या गाते थे? कच्चे नीम की निबोरी सावन जल्दी आई ओरे। पेज नंबर 42। अब मैं दूसरा पैराग्राफ स्टार्ट कर रही हूँ। ईला गाने में तो उनका साथ देती पर उनके साथ पेंगे नहीं ले पाती। ईला जो थी उनके साथ झूल नहीं पाती थी। क्यों नहीं झूल पाती थी? रस्सी पकड़ने को हाथ बढ़ाती मगर हाथ तो उठते ही नहीं थे। अब वो रस्सी पकड़ने के लिए जैसे ही हाथ उठाएंगी उनके तो दोनों हाथ जो थे काम नहीं करते थे। वो कुछ असामान्य नहीं बोलेंगे, सामान्य से हटकर थी। चुपचाप एक किनारे बैठ जाती। जब उससे झूला नहीं पकड़ा जाता था तो वो चुपचाप एक किनारे बैठकर सबको देखती थी। मन ही मन सोचती मैं भी कुछ ऐसा कर सकती थी। तो वो ये सोचती थी कि शायद मैं भी कुछ ऐसा कर सकूं। बच्चे भी चाहते ईला किसी ना किसी तरह तो उनके साथ खेल सके। बच्चे भी सोचते थे कि ईला उनके साथ खेल सके, लेकिन ईला नहीं खेल सकती थी। क्यों नहीं खेल सकती थी? क्योंकि उसके हाथ काम नहीं करते थे, उसके हाथों में जान नहीं थी, वो झूला पकड़कर उनके साथ नहीं झूल सकती थी। ये एक ईला का दुर्भाग्य था, नहीं कर सकती थी वो, इस बात को लेके बड़ी परेशान भी थी। बच्चे भी चाहते कि ईला किसी ना किसी तरह उसके साथ खेले, लेकिन ऐसा नहीं था क्योंकि वो उठ नहीं पाती थी, बैठ नहीं सकती थी, झूले को नहीं पकड़ सकती थी। कभी कभार वह पकड़म पकड़ाई और विष अमृत के खेल में शामिल हो जाती। कभी कभी पकड़म पकड़ाई खेलने की कोशिश करते तो वो कैसे भागती थी? वो अपने पैरों से भागती थी, बैठ बैठ के, खड़े होके नहीं भाग पाती थी। बैठे हुए पैरों को मोड़ के और ज़मीन पे हाथ टच करके वो भागने की कोशिश करती थी। क्यों? क्योंकि वो सीधे खड़े नहीं हो सकती थी। साथियों के साथ जमकर दौड़ती, मगर धप्पा करने की बारी आती तो फिर निराश हो जाती। क्यों निराश होती? क्योंकि उसका हाथ ऊपर धप्पा करने के लिए नहीं उठता था। हाथ ही नहीं उठेंगे तो धप्पा कैसे करेगी? वह बहुत कोशिश करती पर उसके हाथों ने तो जैसे उसका साथ ना देने की ठान ली थी। उसके हाथ उठते ही नहीं थे। ईला ने अपने हाथों की इस जिद को एक चुनौती माना। ईला ने सोच लिया कि मेरे हाथ नहीं उठ सकते, लेकिन मैं हार नहीं मानूंगी, मैं कुछ ना कुछ ज़रूर करने की कोशिश करूँ। कभी भी हमें अपनी जो चीज़ हम नहीं कर सकते हमें हार नहीं माननी चाहिए, कोशिश ज़रूर करनी चाहिए और ईला ने भी वही किया। उसने वह सब अपने पैरों से करना सीखा। वो सब उसने अपने पैरों से करना सीखा जो कि हम अपने हाथों से करते हैं। खाना खाना, सिलाई करना, पढ़ाई करना, बुनाई करना, जो जो काम हम अपने हाथों से करते हैं, लिखने का, खाने का, धप्पा करने का, वो सब काम वो किससे करती थी? अपने पैरों से। क्यों करती थी? क्योंकि उसके हाथ तो काम ही नहीं करते थे। दाल भात खाना, अब आप सोचिए सब बच्चे कैसे खाना खाते हैं? अपने हाथों से खाते हैं, वो पैरों से खाती थी। दूसरों के बाल बनाना, पैरों से बाल बनाना, कंघी पकड़ के, फर्श बुहारना, झाड़ू लगाना, कपड़े धोना पैरों से, तरकारी सब्जी काटना, यहाँ तक कि तख्ती पर लिखना। तख्ती पर लिखने का काम कैसे करते हैं सारे बच्चे? ब्लैक बोर्ड पे, कलम से, चौक से, स्लेट पे लिखते हैं, हाथ का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वो क्या करती थी? पैर से लिखती थी। उसने एक स्कूल में दाखिला ले लिया। दाखिला मिलने में भी उसे परेशानी हुई। कहीं तो उसकी सुरक्षा को लेकर चिंता थी तो कहीं उसके काम की गति को लेकर, क्योंकि वो और बच्चों की अपेक्षा बहुत धीरे काम करती थी। किसी काम को वह इतनी फुर्ती से कर देती कि देखने वाले दम रह, दंग रह जाते। दंग का मतलब शॉक्ड हो जाते, सरप्राइज्ड हो जाते, आश्चर्यचकित हो जाते। किसी न किसी काम में थोड़ी बहुत परेशानी तो आती ही थी। वह परेशानियों के आगे घुटने टेकने वालों में से नहीं थी। घुटने टेकना मतलब अपने आप को कमज़ोर नहीं समझती थी। वो समझती थी नहीं कि मैं नहीं कर सकती, फिर भी वो कोशिश करती थी कि नहीं मुझे ये करना है। उसने दसवीं कक्षा तक पढ़ाई की। इला ने कहाँ तक पढ़ाई की? दसवीं कक्षा तक, टेंथ क्लास बोलते। कितने साल की थी इला? छब्बीस साल की। परंतु वह दसवीं की कक्षा पास नहीं कर पाई। ईला को यह मालूम ना था कि परीक्षा के लिए उसे अतिरिक्त समय मिल सकता है। उसे ऐसे व्यक्ति की सुविधा भी मिल सकती थी जो परीक्षा में उसके लिखने के लिए उसकी मदद कर सके। क्या आपको पता है अगर कोई बच्चा नहीं लिख सकता तो हमें परीक्षा में लिखने के लिए भी किसी की मदद मिल सकती है। लेकिन ये ऐसा नहीं है कि सारे बच्चे लिखना चाहें ना तब भी मदद मिल जाए। ये सिर्फ उन बच्चों के लिए होता है जिनके हाथ काम नहीं कर सकते, उनको गवर्नमेंट की तरफ से, सरकार की तरफ से परीक्षा में लिखने के लिए एक अलग से टीचर मिल जाता है। लेकिन उसमें वो टीचर अपनी मर्जी से नहीं लिखता, आपको बताना पड़ता है, तब वो लिखेगा आपके आंसर्स। यह जानकारी ईला को समय रहते मिल जाती तो कितना अच्छा होता। ईला को ये बात पता ही नहीं थी कि मेरे लिए ये फैसिलिटी, ये सुविधा सरकार की तरफ से मिल सकती है। अगर शायद ऐसा होता तो क्या होता, ईला पास हो जाती। परंतु ये बहुत दुख की बात थी। पेज नंबर 43 पे आ जाइए।
सब कुछ खत्म तो नहीं हो जाता ना। उसकी माँ दादी काशीकरी जानती थी। माँ और दादी काशीकरी जानती थी। काशीकरी क्या? कशीदाकरी, सॉरी कशीदाकरी। उन्हें सुई में रेशम पिरोने से लेकर बूटियां उकेरने उकेरते हुए देखती। वो देखती थी कि सुई में धागा डालकर दादी कैसे कढ़ाई कर रही हैं, बुनाई कर रही हैं, तो वो देख देख कर वो भी सीख गई। कौन? ईला। किससे करती थी वो ये सब काम? अपने पैरों से, हाथों से तो उससे नहीं करना आता था। अब उसने जब कशीदाकरी करने की ठान ली तो यह भी उसके पैर के अंगूठों का सहारा लिया। किससे किया उसने? बहुत बड़ी बात होती है, हम अपने हाथों से नहीं कर सकते, वो अपने पैर के अंगूठों से सुई में धागा डालकर कढ़ाई करती थी, बुनाई करती थी, कशीदाकरी करती थी। पर कहते हैं ना, जहाँ चाहा है वहां रहा है, यानी जो हम सोच लें तो सब कुछ कर सकते हैं। उसका विश्वास और धैर्य ने कुदरत को भी झुटला दिया, यानी वो अपने मुकाम में कामयाब हो गई। उसने अपने पैरों से वो सब काम सीख लिए जो कि हाथों से हमें करने में समय लगता है, वो पैरों से उन कामों को करने लगी। पंद्रह सोलह साल की होते हुए ईला काठियावाड़ कशीदाकारी में माहिर हो गई। देखो, पंद्रह सोलह वर्ष की उम्र में उसने बहुत अच्छे से काशीदाकारी करना सीख लिया। किस वस्त्र पर किस तरह के नमूने बनाए जाएं, कौन से रंगों के नमूने खिल उठेंगे और टाँके कौन से लगे, यह सब कुछ वह समझ गई थी। कैसा रंग हो, कैसा कपड़ा हो, कैसे हुआ अच्छा लगेगा, कौन से कपड़े के ऊपर कौन सा धागे से सिलाई करें तो अच्छा लगे, वो सब कुछ बहुत अच्छे से समझ गई थी। कौन? ईला। पेज नंबर 43 पे मैं लास्ट पैराग्राफ पढ़ रही हूँ। सब बच्चे मेरे साथ साथ उंगली रखते हुए धीरे धीरे आराम से समझेंगे और पढ़ेंगे। अगर कहीं किसी को अभी तक जितना मैंने पढ़ाया है, अगर वहाँ कभी भी किसी को कुछ भी समझ में नहीं आया तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। यह समय ऐसा भी आया जब उसके द्वारा काढ़े गए परिधानों की प्रदर्शनी लगी। प्रदर्शनी क्या होती है? प्रदर्शनी एक ऐसी जगह होती है जहाँ पर सब लोग देखने के लिए आते हैं। उसके सिलाए हुए कढ़ाई के, बुनाई के छोटे छोटे नमूने लगाए गए और उस प्रदर्शनी में प्रदर्शनी प्रदर्शनी, आपको प्रदर्शनी का मतलब क्या होता है ये मुझे बताना है, ठीक है।
इन परिधानों में कठियावाड़ के साथ साथ लखनऊ और बंगाल भी झलक रहा था। मतलब उसके कपड़ों में बंगाली पहनावे की झलक, कढ़ाई में, बुनाई में, कशीदाकारी में। ईला ने कठियावाड़ टांकों के साथ साथ कई टांके भी इस्तेमाल किए। पत्तियों को चिकनकारी से सजाया, डंडियों को कांधा से उभारा, पशु पक्षियों की ज्यामितीय आकृति को कसूती और जंजीर से उठा रखा था। पारंपरिक डिजाइनों में वह नवीनता सभी को भाई, ये सबको बहुत अच्छा लगा। क्या कशीदाकारी, उसका काम करना, तरह तरह के नमूने बनाना और अच्छे अच्छे डिजाइन्स में कलरफुल कशीदाकारी करना। ईला के पांव अब रुकते नहीं थे। वो ये सब काम किससे करती थी? अपने पैरों से। पैरों से काम करती थी। पैरों को क्या बोलते हैं? पाँव। पाँव का दूसरा नाम क्या है ये आप मुझे बताएंगे लिख के। आंखों में चमक, होठों पे मुस्कान, अनूठा विश्वास लिए वह सुनहरी रुपहली बूटियां उकेरते थकती नहीं थी, यानी उसे बहुत सुंदर लगता था। आज हमने ये आपका पार्ट पाँच का चैप्टर पढ़ा है, जहाँ चाहा है वहाँ रहा है। इस पार्ट की रीडिंग करने के बाद अगर किसी भी बच्चे को कहीं कुछ भी समझ में नहीं आया या कहीं कोई दिक्कत हो रही है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। ओके, नेक्स्ट पार्ट में हम इस चैप्टर के आगे प्रश्न उत्तर पढ़ेंगे।